तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग सौगत आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में और आज की ये वीडियो उन नॉन रूटेड एंडरोइड डिवाइस यूजर्स के लिए होने वाली है जिन लोगों को भाई अपने फोन के अंदर गेम गार्डियन चलाना है बट उन्ह कोई पैरलल स्पेस मिल नहीं रहा या फिर कोई भी पैरलल स्पेस उनको मिला वो काम नहीं कर रहा है उनके फोन में तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूँ पांच कमाल के पैरलल स्पेस जो कि अप्टिमाइज है गेम गार्डियन के लिए अब एक चीज़ ध्यान से सुन लो यह जो सारे पैरलल स्पेस है न यह मैंने टेस्ट कर रखे हैं Android 13 के उपर मैंने इन्हें Android 14 के उपर नहीं टेस्ट किया है तो अगर आप लोग Android 14 वाले वहाँ पे जाकर के डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोडिंग करने में अगर कोई प्राब्लम आए तो सिंपल से आई बटन के उपर चले जाना वहाँ पे मैंने बता रखा है कि अगर आप लोगों को मेरी दीवी लिंक से डाउनलोड करने में कोई प्राब्लम आ रही है तो तो आप लोग उसको कैसे fix कर सकते हो, और इस वीडियो को start करने से पहले एक खास चीज और, यह जो मैंने 5 parallel space optimized वाले दिये है ना game guardian के लिए, इन में से 4 parallel space को मैंने खुद optimize किया है, और मैं यह skill तुम लोगों को भी सिखाना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि तुम लोग खु अकर यहां नहीं भी आती है, तो भी एक दो दिन के अंदर मेरा जो second channel है the gsm work 2.0, वहां पर जाकर के इस वीडियो को जरूर find out करना, वहां पर मैंने इस वीडियो को upload कर दिया होगा, ठीक है, तो आईए फिर हम लोग शुरू करते हैं इस कमाल की वीडियो को, तो बहुत कमेंट में मिल जाएगी, आप लोग पिन कमेंट में जाकर के इन सारे parallel space को download कर सकते हो, बहुत ही आसानी तरीके से, ठीक है, हम लोग अब क्या करते है, simple से इन सारे parallel space को install कर लेते हैं, और उसके बाद one by one इनके उपर test करेंगे, कि क्या game guardian इनके उपर run हो रहा है, या नहीं ह ठीक है, simple से एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता देना चाहरा हूँ, अगर कोई भी parallel space को install करते है वक्त, आपको Google की तरह से कोई warning मिलती है, जैसे Google उसको block कर देता है, या scan करने के लिए कहता है, तो आप लोगों को वहाँ पे छोटा सा more option दिखेगा, उसके उपर click और install without scanning के उपर click कर दीजिएगा, और आपका जो parallel space है वो बहुत आराम से install हो जाएगा, यह सारे parallel space safe है, use करने के लिए, किसी के अंदर कोई भी virus नहीं है, आप लोग virus total के उपर जाकर के check कर सकते हो बकायदा, कोई दिक्कत आपको नहीं मिलेगी, ठीक है, तो अगर कोई भी Google Play Protect से related चीज़ा है, तो I hope so कि आप लोग उसको खुद से manage कर लोगे, बहुत ही असान तरीके से, ठीक है, यहाँ पर यह पर यह पहला install हो गया है, और इसी टाइप से मैं अभी इस सारे parallel space को install कर लेता हूँ, तो यहाँ पर आप लोग एक चीज देख पाऊगे, कि यहाँ प इसे detail करनेक बाद है कि install anyway वाला section आएगा, आपको simple से उसके उपर click कर देना है, जैसे आप लोग उसके उपर click करोगे न, यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे कि बहुत ही अराम से यह पूरी तरीके से install हो गया, ठीक है, चलो, अभी हम लोग इसको back कर लेते हैं, और back करने parallel space के मैंने 3 APK दे रखे हैं, आप लोग इसमें confused मत होना कि यह तीनों क्या अलग-अलग हैं, बिलकुल नहीं, यह तीनों APK, एक ही APK का अलग-अलग part है, यहाँ पर जहां से देखो, यह है original parallel space के APK, यह 64 bit support है, यह 32 bit support है, इसका क्या मतलब होता है, कई बार जो हम लोग games को भाई parallel space के अंदर add करते हैं, वो 32 bit के हो सकते हैं, यह 64 bit के हो सकते हैं, तो उन games को चलाने के लिए, यह support वाली APK को भी आपको install करना पड़ेगा, install करने के बाद आप लोग इसको run भले नहीं कर पाऊँगे, बट यह आपके original parallel space के अंदर काफी जादा impact डालेगा, ठीक है, जहां से आप लोग देख लीजे, मैं सबसे पहले parallel space जो original वाला है, इसको install कर लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे, इसको मैं install कर ले रहा हूँ, और install करते वक्त अगर आपको कुछ इस type का error देखने को मिले, app scan recommended, तो आप इसको scan भी कर सकते हो, बट नहीं करना चाहते, तो simple से क्या करना, more detail के उपर क्लिक कर दिना, और यहाँ पर यह जो install without scanning है इसके उपर आप लोग simple से क्लिक कर सकते हो, और आपका app without scanning इसको done कर दिया, ठीक है, अभी आपका जो original parallel space है वो यह वाला है, यह दोनो 64 bit और 32 bit support है, मैं simple से इसके उपर क्लिक करत यहाँ पर आप देख पाऊगे कि यह भी बहुती अच्छे से install हो गया है, और यहाँ पर फिर से कुछ इस type से error आ रहा है, हम लोग install without scanning के उपर क्लिक कर देंगे, ठीक है, मैं back कर लेता हूँ, और इसको भी बहुती अच्छे से install कर लेता हूँ, तो सारे parallel space का demonstration देने से पहल ठीक है, आपको simple से क्या करना है, वहाँ पर जाकर कि जो भी आपका parallel space है उसको allow कर देना है permission, जैसे कि यहाँ पर यह मेरा parallel space है वह इस type वाल है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, simple से इस parallel space को यहाँ पर ढूंडूँगा, और इसकी जो permission है उसको मैं यहाँ पर allow करूँगा, तो यहाँ पर आप देख पहूँगे कि यह रहा वो parallel space मुझे simple से क्या करना है इसके permission को allow कर देना है और जैसे मैं allow करके back करूँगा यहाँ पर game guardian restart करने के लिए बोलेगा मैं simple से restart कर दूँगा ठीक और restart करते ही मेरा वो parallel space है उसके अंदर game guardian की यह जो दिक्कत है वो बहुत ही आराम से fix हो जाएगी अब हम लोग चेक करते हैं एक एक करके सारे की सारे parallel space के अंदर की क्या game guardian चल पा रहा है हमारा या फिर नहीं चल पा रहा है तो आप लोग यहाँ पर देख पाऊगे कि मैंने स सारे parallel space को open कर रहा है अब हम लोग इसको one by one चेक करते हैं ठीक है सबसे पहले मैंने इस parallel space को open किया और मैंने सारी game guardian की setting कर रहा है simple से मैं इसके उपर open करूँगा और जैसे मैंने यहाँ पर click किया आप लोग यहाँ पर देख पाऊगे कि यह बहुत ही अराम से open हो गया है हम लोग simple से इसके उपर start करेंगे और start करते यहाँ पर आपको game guardian का icon दिख जाएगा ठीक है मैंने इसके उपर click किया यहाँ पर आप continue to app करिएगा इसके उपर हम लोग click करेंगे और यहाँ पर भी हमारा जो parallel space है वो open कर रहा है game guardian को और आप लोग यहाँ पर भी देख पाऊगे कि जो हमारा game guardian है वो बहुत ही अच्छे से चल जाएगा यहाँ पर कुछ इस टाइप का section आए कि भया यह पहले shutdown हो गया था और क यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे game guardian चल गया है इसके उपर मैं क्लिक करूंगा यहाँ पर देख सकते हो इसके उपर भी सारी process दिखा रहा है ठीक मैं इसको exit कर देता हूं यहाँ से exit और मैं इसको कर देता हूं ठीक है मैंने इसको बन कर दिया हम लोग इस parallel space पर आ जाते ठीक है मैं simple से इसके पर क्लिक कर देता हूं और यहाँ पर भी आप लोगों कुछ सारी process देखने को मिल पा रही है ठीक है मैं इसको simple से exit कर दे रहा हूं यहाँ से भी और exit करके इसको भी मैंने बन किया और यहाँ पर हमारे बसते है last के दो parallel space मैं simple से इसके पर क्लिक करता हू और यहाँ पर भी मेरा game guardian बहुत ही अच्छे से आप लोग देख पाऊगे start हो रहा है कोई भी problem नहीं आ रही है start होने के बाद हम लोग इसको भी बहुत ही आराम से check कर लेंगा ठीक है तो इसका क्या मतलब हुआ हमारी जो चार parallel space है वो बहुत ही अच्छे से game guardian को open कर पा रहे थे उसके अंदर के सारे के सारे process भी वो लोग दिखा रहे थे अब यह हमारा जो last parallel space है यहाँ भी हम लोग चेक कर लेते हैं कि क्या हमारा game guardian चल पाता है या नहीं ठीक है simple से मैंने इसको ignore किया यहाँ से start किया और game guardian open हो गया मैं simple से इसके पर click करता हूँ और click करते हैं आप लोग यहाँ पर भी देख पाऊगे कि सारी की सारी processes दिखा रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मैंने 5 parallel space दिए हैं वो सारे के सारे working है और बहुत ही कमाल के काम करेंगे और अगर आपको कोई भी दिक्कात आती है game crash हो रहा है आपका android 14 है तो कोई भी चिंता की बात नहीं है यह सारी चीजों के उपर मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ आप मेरे चैनल पर चेक करोगे यह सारी वीडियो मिल जाएंगी और अगर आप लोगों को यह भी सीखना है कि कैसे मैंने इन सारे parallel space को game guardian के लिए optimize किया और इनको कैसे modify किया तो आप लोग simple से क्या कर सकते हो the gsm work 2.0 channel के उपर चले जाना वहाँ पर मैं एक दुद दिन के अंदर इसके उपर पूरी की पूरी वीडियो डाल दूँगा तो आप लोग जा करके उसको भी सीख सकते हो I hope so कि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जादा informative रही होगी और इस वीडियो से आप लोगों को काफी जादा help मिली होगी अगर ये वीडियो आपको फसंद आती है तो प्लीज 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 दोस्तों subscribe कर लेना मेरे channel को अपना एक प्यारा सा comment कर देना और like कर देना मेरे video को ताकि सब लोगों को पता चल पाए कि ये video कितनी genuine है तो हम लोग मिलते है अपने अगली कमाल की video में हेलो मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मेरा एक और चैनल है जिसके उपर मैं इसी टाइप की बहुत ही कमाल की रेर वीडियो पोस्ट करता हूं तो प्लीज आप लोग उसको भी जाकर चेकाओ कर सकते हैं उस चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट दोनों जगा मिल जाएगी